मलाई से घी तो सभी बनाते हैं, लेकिन उसमें टाइम बहुत लगता है। लेकिन आज हम Kaveer's Kitchen में इसे बनाएँगे भी बहुत ही जल्दी, सिर्फ पाँच से दस मिनट में, और उसके बाद जो बचा हुआ दूध है उससे हम दही भी जमा कर दिखाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप जब भी मलाई इकट्ठी करें घी बनाने के लिए तो उसे हमेशा फ्रिज, फ्रीजर पे रखें, फ्रिज पे नहीं। अगर आप फ्रीजर पे रखेंगे तो मलाई जो है उसमें स्मेल भी नहीं आएगी, ना ही कोई खट्टा या कड़वापन आएगा। तो मैं, और जब भी आपको इसे घी बनाना हो तो आप उसे रूम टेम्परेचर पे कर लीजिए, तो सुबह निकाल कर रख लीजिए और फिर शाम को इसे बनाना स्टार्ट करिए। तो ये मैंने सुबह से निकाल कर रखा है और अभी शाम तक में ये रूम टेम्परेचर पे आ गया है, क्योंकि अगर ये फ्रीजर से हम तुरंत निकालते तो ये इतना हार्ड होता है कि हम उसे टच भी नहीं कर सकते हैं और ना ही उसे फेंट सकते हैं। तो रूम टेम्परेचर पे आना इसे ज़रूरी है। तो इसे निकाल कर निकालेंगे हम जार में और जार में पीसेंगे सिर्फ तीस सेकंड। इससे हम हाथ से फेंटने में जो टाइम लगता है वो बच जाएगा।
और लगातार हमको तीस सेकेंड नहीं फेंटना है, रुक रुक के फेंटना है। कुछ सेकंड फेंटिए, फिर ऐसे इस तरीके से हमको तीन, तीस सेकेंड फेंटना है। तो देखिए ये रूम टेम्परेचर पे बहुत अच्छे से हो गया था, इस कारण से सिर्फ मिक्सी में पीसने से ही ये मलाई अलग हो गई है और दूध अलग हो गया है। तो ऐसा हर बार नहीं होता है, बहुत बार अगर मलाई बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तो मिक्सी में पीसने पे ये सिर्फ हल्का सा पिस पाता है और फिर हाथ से फेंटना पड़ता है। तो हाथ से फेंटने में इसे लगभग दो से तीन मिनट लगता है, लेकिन इस बार मैंने फेंटा तो इस मुझे सिर्फ एक मिनट लगा और मक्खन अलग हो गया और दूध अलग हो गया। तो अभी हम जिस भी कढ़ाई में या फिर बर्तन में हमें घी बनाना है उसमें निकाल लेंगे और उसमें ही हम हाथ से फेंटेंगे। और ये हाथ से ही फेंटिए क्योंकि एक मिनट या तीन, ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट में आराम से फिट जाएगा। तो देखिए ये दूध अलग हो रहा है और मक्खन अलग हो रहा है, तो इस तरीके से फेंटिए। और दूध अगर निकल जाए तो उसे दूसरे बर्तन पे रख लीजिए, किसी बाउल पे। तो ये हमने अलग कर दिया है दूध। तो एक बार मैं और फेंट के देख लेती हूँ, क्योंकि एक्स्ट्रा जो दूध होगा इसमें बचा हुआ तो वो और अच्छे से निकल जाए, क्योंकि जितना दूध आप निकाल लेंगे उतनी जल्दी मक्खन पक जाएगा और जल्दी घी बन जाएगा, क्योंकि दूध को पकने में टाइम लगता है और फिर उससे मावा बनता रहता है धीरे धीरे। तो देखिए अब इसमें से घी नहीं निकल रहा है, तो अब इसे मैं पकाने रखूँगी। तो तेज़ आंच पे हमें पकना, पकने रखना है और इसे चलाते रहिए। अगर नहीं चलाएंगे तो ये नीचे चिपक सकता है, तो इसे चलाते रहिए और तेज़ आंच में रखिए ताकि जल्दी पक जाए।
तो जल्दी ही पक जाएगा ये, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और ये थोड़ा सा ये झाग टाइप का आ रहा है, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने मक्खन बनाया और मिक्सी में भी पीसा है तो ये इसमें झाग तो बनता है, लेकिन जैसे ही घी बनना शुरू हो जाएगा तो ये झाग अपने आप ही डिसअपियर गायब हो जाएँगे। तो हमें ये घी बनाने में सिर्फ पाँच से दस मिनट लगेगा, उससे ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा, आराम से बन जाएगा ये घी। तो ये अच्छे से निकाल कर बना लीजिए। देखिए अब ये घी छोड़ना शुरू हो गया है और ये जो मावा जैसा बन रहा है, मतलब बच रहा है दूध का, तो वो हल्का सा येलो क्रीमिश टाइप का कलर का आ जाए और घी अलग हो जाए तो आप इसे गैस को बंद कर दीजिए। गैस बंद कर देंगे, उसके बाद भी ये अपने आप में इतनी हीट रहती है कि वो अपने आप में पकता रहेगा और ब्राउन हो जाएगा। तो इतने लेवल पे आप बंद कर दीजिए गैस। देखिए मैंने इतनी जल्दी बंद कर दिया था, उसके बाद भी अच्छे से पक के ब्राउन हो गया है। अब इसे हम छान लेंगे। तो आप कोई भी साफ़ कपड़े से या इस तरीके की मेटल वाली, स्टील वाली जो छन्नी होती है उससे छान लीजिए। प्लास्टिक से मत छानिए क्योंकि प्लास्टिक पिघल जाएगी। अगर प्लास्टिक की छन्नी से भी छान रहे हैं तो हल्का सा रूम टेम्परेचर पे करके छानिए। और ये जो मावा बच रहा है इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छा होता है टेस्ट में और इसमें कुछ भी खट्टा या कड़वापन नहीं होता है। तो ये क्योंकि हमने फ्रीजर पे रखा था तो ये ताज़ा ही रहता है। तो इसे आप इसमें शक्कर मिला के ऐसे ही खा लीजिए, चाहे तो इसमें शक्कर और इलायची मिला के पराठे में बेल के पूरन पोली टाइप बना लीजिए। इसकी विधि भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दी हुई है। और ये जो दूध हमने हमारा बचा था मक्खन बनाने के बाद, उसमें दो चम्मच दही डाल लीजिए, अच्छे से मिला लीजिए और फिर उसे ढककर रूम टेम्परेचर पे रख दीजिए दही जमने के लिए। तो देखिए दही हमारा जम चुका है और ये बहुत ही अच्छा जमा है। इसमें पानी बिल्कुल भी इसने नहीं छोड़ा है, बहुत बढ़िया जमा है। तो ये जस्ट जमा था और मैं आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा देर और रखेंगे तो ये और अच्छे से जम जाएगा। तो ये ये खाने में भी बहुत टेस्टी है, आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने मक्खन से निकले हुए दूध से आपने दही जमाया है। तो ये मेरे पास कम दूध निकला था तो मैंने इसका दही जमा दिया। नेक्स्ट टाइम मैं आपको बताऊंगी कि इससे पनीर कैसे बनाया जा सकता है। Thanks for watching.